नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, पॉलिटेक्निक प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2023 से संबंधित नोटिस आ चुका है और इसका फॉर्म फिलअप भी जल्द स्टार्ट होने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो में डिटेल में जानते हैं किस प्रकार से फॉर्म फिलअप करना है, क्या अर्हता मांगी गई है, उम्र सीमा क्या रखी गई है, सभी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो उसे जरूर सब्सक्राइब कर दे, सामने के बेल का आइकन को भी प्रेस करके रख सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता होगा किसी भी प्रकार का वैकेंसी रिलेटेड अपडेट आता है या फिर प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा संबंधित किसी भी प्रकार का अपडेट आता है, उसका वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाते हैं। तो इसीलिए चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके रखें। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। तो चलिए आज की इस नोटिस पे आते हैं। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा के द्वारा यह नोटिस जारी किया गया है। पॉलिटेक्निक प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2023 से संबंधित यह नोटिस है। झारखंड के सभी राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थान, उसके साथ साथ आपको पॉलिटेक्निक संस्थान एवं गैर राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थानों में अभियांत्रिक डिप्लोमा पाठ्यक्रम में उद्योग विभाग झारखंड के अधीन संचालित Jharkhand government mini tool room and training centre Ranchi एवं government tool room and training centre Dumka tool and die making पाठ्यक्रम के शैक्षणिक वर्ष 2023-24 प्रथम सेमेस्टर प्रथम वर्ष में प्रवेश हेतु यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है। शैक्षणिक योग्यता मांगा गया है माध्यमिक या फिर समकक्ष में उत्तीर्ण होना चाहिए। अपीयरिंग वाले स्टूडेंट भी भर सकते हैं, क्योंकि अभी जो स्टूडेंट का एग्जाम चल रहा है वे भी यहाँ पे भर सकते हैं। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है शैक्षणिक वर्ष 2023 के आहरक परीक्षा माध्यमिक या फिर दसवीं समकक्ष परीक्षा में शामिल होने वाले छात्र भी यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। याद रखेंगे, उम्र सीमा की यहाँ पे बात करें तो केवल खनन अभियंत्रित शाखा के लिए न्यूनतम उम्र 17 वर्ष है, बाकी किसी के लिए यहाँ पे उम्र सीमा नहीं बताया गया है। ठीक है, यहाँ पे किसी अन्य शाखा में अगर आप एडमिशन के लिए फॉर्म भरते हैं तो उसके लिए अधिकतम एवं न्यूनतम उम्र सीमा निर्धारित नहीं की गई है। केवल खनन अभियंत्रित शाखा के लिए याद रखेंगे न्यूनतम उम्र सीमा यहाँ पे 17 वर्ष रखी गई है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। सभी प्रकार के नियम एवं कानून शर्तों सभी चीज़ों को आप देख पाएंगे official website W W W dot J C E C E B dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर के आप सारी चीज़ों को देख सकते हैं। यहाँ से आप फॉर्म भी फिल कर सकते हैं। यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे ऑनलाइन आवेदन का जो डेट है वो सत्ताईस दो दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो रहा है। लास्ट डेट दस चार दो हज़ार तेईस तक है। तो जब स्टार्ट हो जाएगा आप जरूर से जरूर फॉर्म फिल कर दे अगर आपको पॉलिटेक्निक करना है। ऑनलाइन प्रवेश पत्र प्राप्त करने का जो तिथि है परीक्षा के चार दिन पूर्व आपको मिलेंगे। परीक्षा की तिथि यहाँ पे देख पा रहे होंगे तीस चार दो हज़ार तेईस में आपका परीक्षा होने वाला है। यहाँ पे परीक्षा केंद्रों का नाम भी दिया गया है, रांची, हजारीबाग, जमशेदपुर, धनबाद, दुमका, चाईबासा और बोकारो एवं पलामू में यहाँ पे एग्जाम्स होंगे। ठीक है, अगर फीस की बात करें तो सामान्य और ईडब्ल्यूएस के लिए 650 है, पिछड़ी जाति टू के लिए भी 650 यहाँ पे रखा गया है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति सभी कोटि की महिलाओं के लिए 325 यहाँ पे रखा गया है। दिव्यांगजनों के लिए यहाँ पे किसी भी प्रकार का परीक्षा शुल्क नहीं लगेगा। आवेदन करने का तरीका यहाँ पे जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे, वेबसाइट में आपको चले जाना है, वहाँ पे click here for all online application submission में क्लिक करना है। फिर वहाँ पे जा करके आपको अपना ऑनलाइन आवेदन सबमिट करना है। परीक्षा किस प्रकार से होगा, ओ एम आर सीट पर होगा, किसी भी प्रकार का ऑनलाइन परीक्षा नहीं होगा, ऑफलाइन मोड पर ही आपका परीक्षा होगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यहाँ पे रहेंगे। आरक्षण जो राज्य सरकार के द्वारा निर्धारित की गई है उसी प्रकार आपको आरक्षण यहाँ पे देखने को मिलेगा। किसी भी प्रकार का अगर आपका क्वेश्चन है, यहाँ पे दूरभाष संख्या दिया गया है, यहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी प्रकार विभिन्न प्रकार से झारखंड में किसी भी प्रकार का जॉब रिलेटेड न्यूज़ अगर चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, सामने के बेल के आइकन को प्रेस करके रख सकते हैं। और अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। धन्यवाद आज के इस वीडियो को देखने के लिए। बाउंड टू Education फैमिली के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।